بسم الله الرحمن الرحيم.
Hello student, welcome to a class sir Imran account की क्लास। हम 11th standard का Book-keeping And Accountancy कर रहे हैं, जिसके अंदर सब्सिडरी बुक चालू है, Chapter 5 हमारा। इसके अंदर हमने ऑलरेडी कैश बुक के जो टाइप है वो कर दिए हैं, जैसे simple column cash book, double column cash book, और हम जो अब कर रहे हैं वो है analytical petty cash book. Petty cash book के ऊपर ऑलरेडी एक सम बना दिया है मैंने, उसमें इंट्रोडक्शन भी बताया था किस तरह से Petty Cash book बनाना है। यहाँ देखो आई बटन आएगा, वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं, और नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियो के लिंक है वो भी चेक कर सकते हैं। अब हम जो करने वाले हैं वो है Analytical Petty Cash Book का क्वेश्चन नंबर 5 करने वाले हैं, जो कि page no 173 पे दिया गया है। क्वेश्चन 5 बोलता है from the following information prepare columnar, columnar यानी analytical petty cash book kept under imprest system in the books of Manisha book stall Beed. तो ये analytical petty cash book imprest system में है, ऑलरेडी मैंने बताया था क्वेश्चन नंबर 4 में। साल 2018 दिया हुआ, अप्रैल, ओपनिंग बैलेंस दिया गया है यहाँ पे, और रिसीव्ड बैरर चेक दिया गया है। तो बेसिकली पहली जो स्टार्टिंग की जो एंट्रियाँ होती है वो डेबिट होती है, बाकी सारी एंट्रियाँ आपकी क्रेडिट होती है। तो ओपनिंग बैलेंस यानी बैलेंस ब्रॉट डाउन, और रिसीव्ड बैरर चेक, चेक मिल रहा है यानी आपको बैंक लिखना है। तो पहली ये दो एंट्री डेबिट है, बाकी सारी एंट्री आप देखोगे तो सारी एक्सपेंस है यानी क्रेडिट एंट्री है। फॉर्मेट किस तरह ड्रॉ करना है वो ऑलरेडी बता दिया है मैंने। तो हम चलते हैं इसके फॉर्मेट की तरफ। फॉर्मेट देखो आपके सामने, ऊपर हेडिंग देनी है आपको analytical petty cash book, imprest system था इसलिए आपको आगे लिखना है इम्प्रेस सिस्टम। लेफ्ट साइड का फॉर्मेट पेड तक का है, receipt, date, particular, voucher number और पेड। रिसीप्ट आपका डेबिट साइड होता है, पेड यानी आपका क्रेडिट साइड होता है। पैसा आया तो डेबिट, पैसा गया तो क्रेडिट। फिर एनालिसिस ऑफ पेटी एक्सपेंसेस, उसके अंदर आखिरी 3 कॉलम फिक्स हैं आपके, मिसलेनियस एक्सपेंस, एलएफ और लेजर। इसके बाद जो इसके बीच में जो लेजर बनाने हैं वो डिपेंड करता है आपको एक्सपेंस के ऊपर, जितने एक्सपेंस रहेंगे वो कॉलम आपको बनाने हैं। बेसिकली प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी आता है, कैरेज एंड कार्टेज आता है, ट्रैवलिंग आता है, टेलीफोन आता है। तो ये स्टैंडर्ड एक्सपेंसेस है, मगर वो सम को पढ़ते हुए आपको डिसाइड करना है। तो आपको सबसे पहले एंट्री ये देखनी है कि पहली एंट्री आपको पास करनी है ओपनिंग पेटी कैश बैलेंस, जो कि मैंने कहा ओपनिंग बैलेंस है तो बैलेंस ब्रॉट डाउन, और कैश एसेट्स होता है, और एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस हमेशा आप डेबिट साइड लिखते हो। तो पहले हम लोग साल और महीना लिख लेते हैं यहाँ पे।
2018 अप्रैल आ गया है। पहली तारीख को ओपनिंग बैलेंस है 200 रुपये का, एसेट्स है इसलिए डेबिट में लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉड डाउन 200 रुपया, रिसिप्ट साइड यानी डेबिट हो गया। पर्टिकुलर यहाँ पे एक ही होता है आपके लिए, डेबिट है तो आप टू लिखें, क्रेडिट है तो आप बाय लिखें। फिर 2 तारीख को आपको चेक मिला है, बैरर चेक मिला है 1200 रुपये का, यानी वो पैसा तो आ रहा है हमारे पास, डेबिट साइड ही आएगा तो डेबिट साइड लिख लेते हैं यहाँ पे हम लोग टू बैंक अकाउंट। 2 तारीख दिखा है तो हमने 2 तारीख लिख दिया यहाँ पे। फिर 3 तारीख से लेके 21 तारीख तक सारी एंट्री आपकी एक्सपेंस की एंट्री है, तो सारी एंट्री का अमाउंट आपको क्रेडिट साइड लिखना है और सारी एंट्री के आगे आपको बाय लिखना है। तो एज it is copy करना है, इसलिए सबसे सिंपल होता है। तो एज it is यहाँ मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो आप देखो 3 तारीख को टिप्स टू प्यून दिया हुआ है 40 रुपया, तो यहाँ पे लिखा है 3 तारीख बाय टिप्स टू प्यून 40 रुपया। पेड कॉलम में सारे अमाउंट देखो एज it is मैंने कॉपी किए। और लास्ट एंट्री डायरेक्ट बता दो, 21 तारीख को पेड कैरेज 65 है, तो यहाँ पे देखो 21 तारीख को बाय कैरेज 65। तो सारी एंट्री एज it is मैंने कॉपी कर दी है। तो फर्स्ट टाइम आपको कॉपी करना होता है, डेबिट वाला डेबिट में लिख दिए, क्रेडिट वाला क्रेडिट में लिख दिए। अब ये सारे एक्सपेंस को देख के आपको ये एनालिसिस पेटी एक्सपेंस बनाना है। तो अब क्वेश्चन का हमारे पास कुछ काम नहीं है तो इसको हटा देते हैं। तो अब एंट्री पढ़ते जाएंगे, फिर एक्सपेंस डिसाइड करते जाएंगे। टिप्स टू प्यून 40, तो ये आपका चिल्लर खर्चा है, टिप्स देना, वॉशिंग मशीन या बिल्डिंग को धोना, तो ये अब चिल्लर आइटम है और चिल्लर आइटम के लिए आपको मिसलेनियस एक्सपेंस में एंट्री लिखनी होती है। तो ये 40 रुपये आपको दोबारा यहाँ पे लिखना है मिसलेनियस कॉलम के अंदर 40 रुपीज। स्टेशनरी, तो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का कॉलम बना लेते हैं हम लोग। तो कॉलम देखो कहीं भी बना सकते हैं, जरूरी नहीं है। हाँ, आपको यहाँ पे जगह छोड़ के रखनी है, वो याद रखना है। तो ज़्यादा जगह छोड़ना है यहाँ पे आपको कि 3 कॉलम बने, 4 कॉलम बने, 5 कॉलम बने, पता नहीं, मैक्स टू मैक्स 5 कॉलम ही बनेंगे। तो वो हिसाब से आपको स्पेस यहाँ छोड़नी है। तो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी हमने कॉलम बना दिया, तो ये 150 रुपीज़ हम लोग यहाँ लिखेंगे दोबारा। तो दोबारा हमने लिख दिया 150। फिर टैक्सी फेयर, टैक्सी फेयर यानी आपका ट्रैवलिंग एक्सपेंस है, तो इसके लिए हम लोग ट्रैवलिंग कॉलम बना लेते हैं एक। तो यहाँ पे ट्रैवलिंग कॉलम बना लिया मैंने। तो अब ये टैक्सी फेयर 35 रुपीज़ दोबारा यहाँ लिख लेते हैं। फिर स्टैम्प पैड, स्टैम्प पैड यानी जो हम लोग स्टैम्प वगैरह मारने के लिए काम यूज करते हैं, ब्लू कलर का आता है। तो ये जो स्टैम्प पैड है आपको स्टेशनरी की दुकान में मिलती है। तो ये आपका स्टेशनरी खर्चा है और स्टेशनरी कॉलम ऑलरेडी है मेरे पास, तो ये 140 यहाँ पे लिखते हैं स्टेशनरी कॉलम में। फिर कार्टेज, कैरेज एंड कार्टेज, ये एक अलग से एक्सपेंस है, इसके लिए एक हेडिंग बनानी पड़ेगी, यहाँ बना लेते हैं कैरेज एंड कार्टेज। तो ये 40 रुपीज दोबारा यहाँ लिख लेते हैं। फिर बस फेयर, बस फेयर आपका ट्रैवलिंग एक्सपेंस है, तो ट्रैवलिंग एक्सपेंस कॉलम में जाएगा आपका 30 रुपीज दोबारा।
फिर स्वीपर, यानी आप जमीन पोंछने या झाड़ू मारने के लिए जिसको पगार देते हैं, तो ये चिल्लर आइटम में आता है। और चिल्लर आइटम के लिए हमने क्या बनाया, मिसलेनियस एक्सपेंस, तो 50 रुपीज यहाँ लिख लेते हैं। Pencil box, pen, ये कहाँ मिलता है आपको, स्टेशनरी की दुकान में, तो ये 40 रुपीज आपको स्टेशनरी कॉलम में दोबारा लिखना है। फिर है मोबाइल चार्जेस। मोबाइल चार्जेस के लिए ये नॉमिनल खर्चा है, ये भी चिल्लर आइटम है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 35 रुपीज मिसलेनियस एक्सपेंस में डाल देते हैं। मोबाइल चार्ज के बाद है सोहन। सोहन एक बंदे का नाम है जिसको आप पेमेंट कर रहे हो, तो किसी इंसान को अगर पैसा दो या कोई एसेट परचेज करो, उसके लिए आपने ये लेजर कॉलम बनाया हुआ है। तो कभी भी एसेट्स खाए हुए या किसी पर्सन का नाम आवे तो आपको कहाँ लिखना है, लेजर में। तो ये 250 रुपीज हम लोग यहाँ लेजर कॉलम में दोबारा लिख लेंगे। फिर है रिफ्रेशमेंट, ये भी कोई एक्सपेंडिचर नॉर्मल है ही नहीं, अलग से है, सेपरेट है, तो सेपरेट एक्सपेंस के लिए आपको मिसलेनियस कॉलम में जाना है, तो 150 यहाँ दोबारा लिख लेते हैं। रेलवे फेयर, रेलवे फेयर यानी ट्रैवलिंग के लिए काम आता है, तो ट्रैवलिंग में लिख लेंगे 30 रुपीज दोबारा। कैरेज, कैरेज के लिए तो हमने कॉलम बनाया हुआ है ऑलरेडी, तो कैरेज के कॉलम में 65 दोबारा लिख लेते हैं। तो इस तरह से आपका जितने भी आपने एक्सपेंस था उसको दोबारा आपने उनके रिस्पेक्टिव कॉलम में लिख दिया। तो आपको एक्सपेंस दो बार लिखना होता है, वो याद रखें। आपको एक्सपेंस कॉलम सम पढ़ने के बाद ही आप डिसाइड करें कितने एक्सपेंस कॉलम बनेंगे। हाँ, ये मिसलेनियस और ये लेजर वाले तो ये फिक्स कॉलम है, जैसे कि लेफ्ट में receipt date, particular voucher, paid, ये फिक्स है। तो उसी तरह से मिसलेनियस, एलएफ और लेजर भी फिक्स है। मिसलेनियस में वो खर्चे आते हैं जिसको आप कोई भी हेडिंग दे नहीं सकते हो, जैसे यहाँ पे इन्होंने टिप्स कहा था या स्वीपर कहा था या रिफ्रेशमेंट कहा था, तो ये एक चिल्लर आइटम है। तो ऐसा कोई एक्सपेंस जिसको आप हेडिंग नहीं दे सकते हो तो उसको आपको मिसलेनियस में लिखना है। लेजर में वही एंट्री आएंगी, सिर्फ दो, कौन सी, किसी पर्सन को आप डायरेक्ट पेमेंट करो वो, या तो purchase of fix asset, furniture खरीद लिया, मशीनरी खरीद लिया, तो ही आपको लेजर का यूज करना है, बाकी सबके लिए आपको कॉलम बनाने हैं। तो सारे एक्सपेंस को हमने दोबारा लिख लिया है। तो अब हमारा क्लोज करने का स्टेप है। तो क्लोज करने में सबसे पहले आपको क्या करना है, सारे कॉलम को वर्टिकली आपको टोटल करना है। तो पहले लेजर से शुरू करता हूं। लेजर का टोटल है 250, तो 250 लिख लेते हैं। मिसलेनियस का टोटल आपको ये चारों फिगर प्लस करना है, 40, 50 प्लस 35 प्लस 150, तो इसका टोटल आता है 275। फिर आपको प्रिंटिंग का भी टोटल करना है, तो प्रिंटिंग का तीनों फिगर प्लस करेंगे, इसका टोटल आता है 330। कैरेज का भी टोटल कर ले, 105 रुपया टोटल यहाँ लिख लेते हैं। और ट्रैवलिंग का भी तीनों कॉलम प्लस कर ले, यानी 95 आ गया। तो इस तरह से आपने ये एनालिसिस पेटी एक्सपेंस के कॉलम टोटल कर लिए। अब आपका पेड कॉलम है, इसको भी टोटल करना है आपको, तो इनको स्टार्टिंग 40 से लेके 65 प्लस करेंगे तो आपका टोटल आता है 1055। बच्चों देखो यहाँ पे शॉर्टकट तरीका है, अगर आप यहाँ से करेंगे तो ज्यादा कैलकुलेशन होगा। तो आपको क्या करना है, आपको ये 95 से लेके 250, अगर ये 5 आइटम प्लस कर लो तो भी 1055 ही आएगा।
तो सिंपल तरीका बता रहा हूं, आपके ऊपर है, आप चाहे पेड कॉलम पूरा प्लस करें या आप ये जो एक्सपेंस कॉलम है इनको प्लस करेंगे तो भी 1055 आएगा। अब इसके नीचे कंटिन्यू करना है आपको, आपके नोटबुक में सेम पेज में ही कंटिन्यू करना है। यहाँ पे फिलहाल जगह नहीं है तो मैं नेक्स्ट स्लाइड पे जाके फिर आपको कैलकुलेशन बताता हूँ, क्योंकि इसके नीचे और कैलकुलेशन करना है हमें बैलेंस ब्रॉड डाउन वगैरह का। तो चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे। तो नेक्स्ट स्लाइड में मैंने आपका ओपनिंग बैलेंस जो था वो लिख लिया है मैंने, बैलेंस बैंक जो हमने ऑलरेडी लिखा था, लास्ट एंट्री कैरेज खाली सैंपल के लिए रखा हूँ। आप हमारे लिए मेन कैलकुलेशन ये आपका क्रेडिट का टोटल है। तो क्रेडिट का टोटल आया 1055 और डेबिट का टोटल आया 1400। तो आपको डेबिट और क्रेडिट में जो बड़ा है वो टोटल दोनों साइड लिखना होता है। तो आपका डेबिट का टोटल 1400 है, यही बड़ा है, तो बड़ा टोटल दोनों साइड लिखना होता है आपको। तो 1400 देखो यहाँ दोनों साइड लिख दिया मैंने, डेबिट में भी और क्रेडिट में भी। अब क्या करना है, डेबिट का टोटल को क्रेडिट के टोटल से माइनस करके बैलेंस निकालना है। तो दोनों को मैंने माइनस किया तो मेरा आंसर आया 345। बैलेंस आया है, लोअर साइड लिखना है यानी क्रेडिट साइड हमने लिखा है, क्रेडिट साइड के लिए बाय वर्ड यूज करना है और निकाला है हमने बैलेंस, इसलिए बैलेंस कैरिड डाउन। और बैलेंस हमेशा महीने की आखिरी तारीख, तो अप्रैल महीने का आखिरी तारीख क्या होता है बच्चों, 30 तारीख। और हर कैरिड डाउन को क्या करना होता है, brought down on opposite side. तो ये क्रेडिट में आया है तो ये ब्रॉड डाउन होगा डेबिट में। अगली महीने को अप्रैल के बाद आता है आपका मई महीना, तो मई 1 को टू बैलेंस ब्रॉड डाउन 345, ठीक है। क्रेडिट का बैलेंस डेबिट में गया है और डेबिट है इसलिए टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। यहां तक Analytical Petty Cash Book खत्म हुआ। मगर उन्होंने कहा था कि इम्प्रेस सिस्टम बनाइए, तो इम्प्रेस सिस्टम में आपको क्या बोला था मैंने, आपको सिर्फ एक लाइन नीचे और ऐड करनी है। वो लाइन क्या होगी, तारीख तो एक ही रहेगा। मैंने कहा था लास्ट समय क्वेश्चन नंबर 4 में देखो यहाँ पे कैश लिखा था, तो हमने यहाँ कैश लिखा था, मगर इस समय में बैंक लिखा है तो आपको बैंक लिखना है। तो यहाँ लिख लेते हैं 1 तारीख को टू बैंक अकाउंट। मगर इसका जो अमाउंट है वो हमेशा रहेगा क्रेडिट का जो टोटल है वो आपको लिखना है। तो यहाँ क्रेडिट का टोटल कितना था 1055, तो यहाँ पे भी आपको लिखना है 1055, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है इम्प्रेस सिस्टम के अंदर। इम्प्रेस सिस्टम है तो आपको क्या करना है, बैलेंस ब्रॉड डाउन के बाद एक लाइन और ऐड करनी है, या तो कैश लिखना है तो बैंक, डिपेंड करेगा आपके क्वेश्चन के ऊपर। पहले क्या आपने क्या लिखा है, बैंक लिखा है तो बैंक लिखे, यहाँ अगर कैश लिखा होता तो आप कैश लिखते। और इसका जो अमाउंट रहेगा वो 1 तारीख को ही आएगा और इसका अमाउंट हमेशा क्रेडिट का टोटल रहेगा। इसलिए देखो एरो भी मारा है मैंने, मगर आप लोग नहीं मानना एरो, खाली समझाने के लिए बताया मैंने आपको। ये इम्प्रेस सिस्टम है इसलिए ये अमाउंट आपको यहाँ से यहाँ फॉरवर्ड करना है। तो इस तरह से आज हमने analytical petty cash book with imprest system खत्म किया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रॉपर हमारा जो सब्सिडरी बुक था, परचेज बुक, सेल्स बुक, वो सब कंप्लीट करेंगे। होप सो यहाँ तक कोई डाउट ना हो। Thank you for watching the video. God bless you.